उतरपिदेश के फत्यपूर में हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है यहां एक साप ने 40 दिन के अंदर एक यूवक को साथ बाड़ा सा है लेकिन अभी वीवा जिन्दा है साथ वीवा जब साप ने यूवक को काटा तो उसकी हालत नाजिक हो गए जिशेश शहर के एक नी कोनी की आशंका में डरे संहने हुए है फिलेथ यूवक को जब छटी बार साप ने काटा था तो नया खुलासा किया था यूवक ने बताया था कि जिस privacy साप ने такие उसे काटा और रविवार को ही डसा है लेकिन इस बार उसे गुरुवार को ही चाचा के घर सोते समय डस लिया पूरा मामला मलवा थाना शेत के सौरा गाउं का है बता दे की सरपर दंश से पीड़ी 24 वर्ष विकास त्रिवेदी मलवा थाना शेत से सौरा गाउं में रहने वाला है जिसे स साप ने 40 दिन के अंदर साथ बार काट चुका है बार-बार साप making कातने चाटने से पहले ही उसे खत्रे का आभास हो जाता है चछटी बार तक साप ने उसे शनीवार और रविवार के दिन ही काटा था लेकिन इस बार साप ने चाचा के घर पर रहते हुए गुरुवार को शाम को काट लिया जिसके बाद परीजन ने विकास की हालत नाजूर देखते हुए शहर के एक नीजी अस्पताल के आईश्यू में भरती कराया है इलाज कर रहे डॉक्टर जभार लाल के मुताबिक 24 घंटे बाद ही यूवक के हालत के बारे में बताना मुम्किन है यूवक का पहले भी छे बार इसी अस्पताल में इलाज किया गया है परिवार के लोग अपकी शनिवार और रविवार को विकाश त्रिवेदी को नासिक और बाला जी ले जाने की योजना बना रहे थे तब ही गुरुवार की ही शाम करीब आठ बजे सोते समय डस लिया परिजन लगातार इसे अलकुपन या घटना से खास परिशान है भाईभीत है और सरकार से मदद की गुहार लगार